हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए खूबसूरत से baby shoes लेकर आई हूँ। ये Shoes तीन महीने से लेके छः महीने के बच्चे को इजीली आ जाएंगे। और ये देखिए, Shoes बनाने बहुत ही आसान है और ये बनकर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ये baby shoes के लिए हमने पचास फंदे लिए हैं। फंदे डालकर अब हम उल्टी साइड से देखिए ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब ये देखिए हम सीधी साइड आ गए, राइट साइड। राइट साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। सभी फंदों को हमने उल्टा बुनाई करना है पर्ल वाइज। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे, एज स्टिच। अब हम देखिए उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है। सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम देखिए सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करेंगे। ये हम धारियाँ बनाएंगे शू पर। ये देखिए, ये हमारे शू का बेस बनकर तैयार हो गया है। ऐसे करके हमने टोटल एक, दो, तीन, चार, ये चार धारियाँ बनाई हैं। टोटल आठ सिलाइयाँ बुनाई की हैं। अब देखिए हम उल्टी साइड से, रॉन्ग साइड से दूसरे रंग का वूल अटैच कर लेंगे। तो हमने पहला फंदा उतार लेना है। अब ये दूसरे रंग से हमने वूल अटैच किया दूसरे फंदे पे।
हमने देखिए एक फंदा उल्टा बुनाई किया दूसरे रंग से, फिर एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। फिर देखिए हमने एक फंदा उल्टा बुनाई किया दूसरे रंग से, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई किया, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई किया, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब हमने ये सारी सिलाई ऐसे ही बुनाई करनी है ये दूसरे रंग से। अब ये देखिए हम सीधी साइड आ गए, राइट साइड, सीधी साइड से हमने देखिए ये दूसरे रंग वाला फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे, फिर धागा पीछे की तरफ करेंगे, ये बिना बुने वाला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, फिर धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब हमने ये सारी सिलाई ऐसे ही बुनाई करनी है। अब हम देखिए उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से अब हम पहले वाले रंग से बुनाई करेंगे। तो हमने ये पहले वाले रंग से सारे फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे।
अब फिर देखिए हम सीधी साइड आ गए, राइट साइड। राइट साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। और फिर देखिए हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से अब हमने जैसे डिज़ाइन की पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। दूसरे रंग से हमने पहला फंदा उतार लेना है, फिर हम एक फंदा दूसरे रंग से उल्टा बुनाई करेंगे, फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब हम ये सारी सिलाई देखिए ऐसे ही बुनाई करेंगे। अब ये देखिए हम फिर सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से जैसे हमने डिज़ाइन की दूसरी सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। ये देखिए एक फंदा हमने उल्टा बुनाई किया, धागा पीछे की तरफ करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, धागा पीछे किया, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे किया, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, धागा पीछे किया, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब हम ये सारी सिलाई ऐसे बुनाई करेंगे। अब हम देखिए उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। अब हमने पहले वाले रंग से जैसे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। ये हम सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। अब फिर देखिए हम सीधी साइड आ गए। हमने जैसे डिज़ाइन की चौथी सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। हमने ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करनी है सीधी साइड से।
देखिए हमने दो सिलाइयाँ डिज़ाइन वाली बनानी है और दो सिलाइयाँ हमने सिंपल पहले वाले रंग से उल्टी उल्टी बुनाई करनी है। अब हमने इन्हीं देखिए चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। ये देखिए ये हमारा बीच का भाग बनकर कंप्लीट हो गया है। अगर हम ये दूसरे रंग वाली लाइंस काउंट करें, गिने तो एक, दो, तीन और चार, ये चार हैं। और अब हमने देखिए उल्टी साइड से पहले वाले रंग से एक सिलाई उल्टी बुनाई कर ली है। अब हम सीधी साइड आ गए। अब हम शू का ऊपर का पार्ट बनाएंगे तो वो कैसे बनाना है। ये हमारे टोटल पचास फंदे हैं, फिफ्टी stitches हैं। इनको हम तीन भागों में बांटेंगे। तेरह तेरह फंदे हम दोनों साइड रखेंगे, बीच में हमारे चौबीस फंदे आएंगे। अब ये देखिए हमने अब सीधी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे, इसको एक गिनेंगे, दो, ये हम उल्टा बुनाई कर रहे हैं, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह। ये तेरह फंदे हमने बुनाई कर लिए। बीच में हमारे ये चौबीस फंदे हैं। इन चौबीस फंदों को हमने देखिए ऐसे दो फंदों का एक बनाया, फिर अगले दो फंदों का भी हमने एक बनाना है। ऐसे करके ये बारह बार हमने बनाना है। ये एक दो हो गए, फिर दो फंदों का एक बनाया, तीन, फिर दो फंदों का एक बनाया, चार, फिर दो फंदों का एक बनाया, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। ये बाकी बचे हमारे तेरह फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे।
अब हम देखिए उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। उल्टी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करनी है। उल्टी साइड से हमने कोई फंदा नहीं घटाना। और फिर देखिए हम सीधी साइड आ गए। और फिर हम फंदे घटाएंगे। फिर से हमने इसको एक गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह। ये हमने देखिए तेरह फंदे उल्टे बुनाई कर लिए। बीच में अब हमारे ये बारह फंदे हैं, इनको हम छः बार घटाएंगे तो दो दो फंदों का एक बनाएंगे। एक, दो फंदों का एक बनाया, ये उल्टा बुनाई किया। फिर दो फंदों का एक बनाएंगे, दो, फिर से हम दो फंदों का एक बनाएंगे, तीन, चार, पाँच और छः। ये देखिए बीच में से हमने फंदे घटा दिए। ये बाकी बचे हमारे फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई कर देंगे। अब हम ये देखिए उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने सारी सिलाई उल्टी बुनाई करनी है। अब फिर देखिए हम सीधी साइड आ गए। अब हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे। अब हमारी सिलाई पे टोटल बत्तीस फंदे हैं, थर्टी टू stitches हैं। तो अब ये हम सारी सिलाई उल्टी बुनाई कर देंगे।
अब हम ये देखिए उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने सारी सिलाई उल्टी बुनाई करनी है। अब देखिए हम सीधी साइड आ गए। अब हम यहाँ पर जाली बनाएंगे डोरी डालने के लिए। तो अब हम कैसे बनाएंगे, पहला फंदा हमने उतार लिया, ये हमारी सीधी साइड है। एक फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे। अब देखिए हमने इस धागे को सिलाई पे ऐसे घुमाना है, ये हमारी एक जाली बन गई। फिर हम दो फंदों का ऐसे एक बनाएंगे। फिर से हमने धागे को सिलाई पे घुमाया, फिर दो फंदों का हमने उल्टा एक बुनाई किया, फिर धागे को सिलाई पे घुमाया, दो फंदों का हमने एक बनाना है, फिर से धागे को सिलाई पे घुमाया, दो फंदों का एक बनाया। ऐसे ही अब हमने ये सारे फंदों को ऐसे बुनाई करना है। अब उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और सभी फंदों को हम उल्टा बुनाई कर देंगे। अब ये देखिए हमने सारी जाली बना ली। अब हम देखिए सीधी साइड आ गए, पहला फंदा हमने उतार लिया और ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब देखिए हम सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करते जाएंगे। ये हम शू का रिब का पार्ट बनाएंगे।
अब ये देखिए हमने शू का ऊपर का पार्ट भी कंप्लीट कर लिया। ऐसे करके हमने एक, दो, तीन, ये तीन धारियाँ बनाई हैं टोटल। अब हम उल्टी साइड से देखिए हम शू को बंद करेंगे। तो हमने शू को कैसे बंद करना है, अब हम सभी फंदों को बंद करेंगे। तो देखिए दो फंदों को हमने ऐसे लिया और दो फंदों का हमने उल्टा एक बनाया। फिर इस फंदे को हम सलाई पे लेंगे, फिर दो फंदों का एक बनाएंगे, फिर इस फंदे को सलाई पे लेके दो फंदों का देखिए एक बनाया। अब हमने ये सभी फंदों को ऐसे ही बंद करना है। अब हम यहाँ से देखिए धागे को काट देंगे। और इसको यहाँ से हम पक्का कर देंगे। ये देखिए हमारा शू बनकर तैयार हो गया। अब ये देखिए सीधी साइड हमारी ऊपर की तरफ है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे तो ये उल्टी साइड अब हमारी ऊपर की तरफ आ गई। अब हम इसको यही वाले धागे को सुई में डालेंगे, इसको यहाँ से लेके हम यहाँ तक इसकी सिलाई करेंगे। अब हम यहाँ से इसकी सिलाई शुरू करेंगे।
ये खूबसूरत से Shoes आप अपने बेबी के लिए बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।